हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे है आप सब? आपको भाई हाजिर रही वैकेंसी के साथ, तो आज की जो वैकेंसी आ रखी है, वो आ रखी है L&D के तरफ से, लार्ज विलेंट ट्यूपरों के तरफ से, यहाँ पे बल्ग में हैरिंग आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपका ड्राइव रहेगा, यह वर्चूर ड्राइव यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, मतलब कि आपको घर पे बैटके ही इंटर्यू को देना पड़ेगा, गूगल मीट के यल्प से आपको यहाँ पे इंटर्यू देने का मौका मिलेगा, यहाँ पे बात कर लेते हैं total number of seat के बारे में तो यहाँ पे 1000 प्लस vacancy आपको देखने को मिल जाएगी bulk में hiring आपके लिए यहाँ पे होने वाल है अब बात करते हैं यहाँ पे कौन-कौन सी position पे vacancy आपको देखने को मिलेगा तो यहाँ पे technician की vacancy देखने को मिलेगी फॉर्मेन का vacancy आपको देखने को मिलेगा junior engineer का vacancy आपको देखने को मिलेगा assistant engineer का vacancy आपको देखने को मिल जाएगा तो क्या eligibility criteria रहेगा कौन को अप्लाइ कर सकता है और even कैसे अपने को अप्लाइ करना है सारे process को मैं इसी वीडियो के अंदर बताने वाला हूं वीडियो को ध्यान पुरुवक देखेगा बिना स्किप किये यूट्यूब पे सबसे पहले अपडेट देरो मिरभाई इसी बात पे वीडियो को लाइक कर देना जो आपका लाइक का टार्गेट रहेगा 500 प्लस आपको लाइक करवा देना है अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को दवा की शेर कर देना है बिना कंजन सी किये और जब भी आप वीडियो को लाइक करते हो तो हमको motivation मिलता है ऐसे बहतरिन वीडियो बनाने का चलिए अब हम बात कर लेते हैं कुछ important point के बारे में सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ position कौन कौन सी रहेगी आपकी technician की रहेगी एक तो एक formant का रहेगा और यहाँ पर आपको junior engineer का वेकंसी देखने को मिलेगा assistant engineer का वेकंसी आपको देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं यहाँ पर education qualification क्या मागा है education qualification की बात करें तो अगर आपने IT की है आप apply कर सकते हैं अगर आपने diploma की है आप apply कर सकते हैं अगर आपने bb.tech की है आप apply कर सकते हैं अगर आपने m.em.tech भी कर रखा है तो भी आप eligible रहेंगे approach all branch आपको देखने को मिल जाएगी civil, mechanical, electrically इस सारी branches यहाँ eligible रहने वाली है यहाँ पर आपको कोई exam ने होगा directly यहाँ पर आपका selection रहेगा वो आपका interview के base पर देखने को मिलेगा और यह जो interview रहेगा वो आपका online रहेगा क्योंकि यहाँ पर जो drive निकाला गया है वो आपका virtual drive रहने वाला है मतलब कि घर पर बैटके यहाँ आपको interview को देना पड़ेगा जो जो candidate shortlisted होंगे उनको यहाँ पर mail आजाएगा virtual drive का और वहाँ पर उनको एक link मिलेगा आपका रहेगा google meet का link उस पर ही आपको यहाँ पर interview देना पड़ेगा application piece की बात करें तो यहाँ पर zero root पर रहने वाला है free का यह form है तो जो जो steps में आपको वीडियो के अंदर बताने वाला हूं उनको follow करेगा आप पराम से apply कर सकते हैं अपने mobile के तरू even map को apply करके भी दिखाने वाला हूं और सारे link में आपको description में provide करवा दिये like telegram का, whatsapp का, linkedin का, instagram का और facebook का जाके join कर लेना इन सारे platform पे आपको उन jobs का update देखने को मिल जाएगा जो कि अकसर मैं YouTube पे post नहीं कर पाता और YouTube पे सारी jobs का update देना possible नहीं है तो आप इन सारे platform को join कर सकते हैं और directly मुझसे connect हो सकते हैं आपको कोई doubt है, कोई भी query है या कुछ भी पूछने है तो आप directly मुझको message कर पाएंगे तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस channel पे नहीं है तो channel को subscribe कर लेए पास में जो घंटी वाल आइकन उसको दबा दे ताकि आपको next video को notification सबसे पहले मिल पाए अप्लोड कर दी है, जाके check out कर सकते है और telegram channel का link आपको comment box में pin किया हो मिल जाएगा अब जैसे उस link पे click करेंगे अब directly apply link तक पहन जाएगे यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने directly इसके pdf को download कर लिए vacancy जो आ रखी है, वो आ रखी है L&T construction की तरफ से यहाँ पे vacancy आपको देखने को मिलेगी अब power city यहाँ पे निकालेगी अब bulk में यहाँ पे hiring आपको देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं यहाँ पे कौन-कौन सी position आपको देखने को मिलेगी mechanical design engineer का position आपको देखने को मिलेगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो उन्हें ने बोला है कि अगर आपने graduation किया है mechanical के अंदर b b tech किया है साथी साथ अगर आपने यहाँ पे MEM tech भी कर रहा है तो भी आप इसको apply कर सकते है basically यहाँ पे जो उन्हें ने बोला है कि experience मांगा है तो यहाँ पे क्या होता है जब आप इंटरू देने जाते है तो आपको last 3 month का salary आपको यहाँ पे देना पड़ता है तो अगर आपको 6 मही ने हो गए एक साल हो गया काम करते हुए किसी company में work कर रहे है और आपको इन फिल्ड केंदर experience है last 3 month के आपको salary slip आपको दिखानी पड़ेगी बाकी वो पीछे का नहीं पूछेंगे कि आपने कहां पे काम किया था क्या किया था बस आपकी knowledge तगड़ी होनी चाहिए आपको industry से relevant सारी skill का knowledge होना चाहिए जो भी फिल्ड के अंदर यहाँ पे मांगा है यहाँ पे next vacancy देखने को मिलेगी civil engineer का structure के अंदर यहाँ पे vacancy देखने को मिल जाएगा even design engineer का vacancy आपको देखने को मिलेगा और design के अंदर बहुत ही scope है अगर design फिल्डे में जाते हैं तो आपको बहुत सारी various position आपको देखने को मिलती है इवन यहाँ पे जो आपके progress है बहुत दगड़ी देखने को मिलती है तो यहाँ पे भी वही है तीन से पंदरा साल का experience मांगा है तो अगर आपको यहाँ पे एक साल या डेट साल का भी experience है last three month का salary sleep आपके पास है आप ज़रूर सा apply करें chances maximum बनते हैं यहाँ पे आपके select होने के यहाँ पे अगर आपने post graduate किया है या पिर अगर आपने आपने बी बी टेक किया civil के अंदर या civil से relevant कोई भी ब्रांच में आप apply कर सकते है next agency आपको देखने को मिलेगी hydraulic design engineer का तो यहाँ पे कौन कोई eligible रहेगा civil eligible रहती है यहाँ पे और mechanical eligible रहती है तो अगर आपने civil में और mechanical में बी बी टेक किये आप apply कर सकते है M.E.M. टेक कर रख आप apply कर सकते है यहाँ पे इन्होंने बोला 3 से 12 साल का experience तो अगर आपके बास last 3 month का salary sleep है आप apply जरूर करिएगा यहाँ पे यहाँ पे कैसे apply करना है इन्होंने यहाँ पे पूरा mention किया है सबसे पहला आपको क्या करना है यह जो number दे रहे हैं आपको यहाँ पे call करना है और यहाँ पे fixed time पे आपको call करना पड़ेगा concert time पे call करना है आपको यहाँ पे call करके आपका नाम register करवाना पड़ेगा क्योंकि walk-in drive उनी का लिये जाएगा जो यहाँ पे register करवाएंगे ठीक है आपका जो timing रहेगा उसके पर मेर मैं आपको बता देता हूं यहाँ पे जो नहोंने timing mention कर रख है वो आपका इन्होंने mention कर रख है सूबह 10 वजे से लेके शाम को 5 वजे तक आप कभी भी call कर सकता है ध्यान रखेगा सूबह 10 वजे से लेके शाम को 5 वजे तक call करेगा ऐसा नहीं है कि आप 6 वजे call कर evening के 7 वजे call करें तो यह call pick up नहीं करेंगे तो इस चीका आपको खयाल रखन है next agency के अगर हम बात करें तो आपको आपको देखने को मिलेगा geotechnical design engineer के अंदर vacancy देखने को मिलेगा तो जिन्होंने यहाँ पे BB tech या फिर MEM tech कर रख है geotechnical के अंदर यह सारी branches जिन के पास यहाँ पे है आप apply कर सकते है तीन से बारा साल का experience वागा है तो अगर आपके पास last three month का salary slip है अप apply कर देजेगा instrumentation design engineer के अंदर vacancy निकाला गया तो यहाँ पे अगर आपने graduate के like BB tech के MEM tech कर रखा electronics के अंदर instrumentation के अंदर या फिर उसके relevant कोई भी branch के अंदर आप apply कर सकते है यहाँ पे next vacancy के अगर हम बात करें तो यहाँ पे process design engineer का vacancy यहाँ पे रखा गया है यहाँ पे इन्होंने बोला है कि अगर आपके पास graduation है post graduation है like chemical के अंदर environment के अंदर तो आप apply कर सकते है like BB tech, MEM tech कर रखा environment के अंदर या फिर chemical के अंदर आप eligible training के apply कर पाएंगे next vacancy आपको देखने को मिलेगे electrical design engineer का तो अगर आपने यहाँ पे BB tech के, MEM tech के अंदर electrical के अंदर और इस relevant कोई भी branch के अंदर आप apply कर सकते है next vacancy आपको देखने को मिलेगा transportation and highway design engineer का vacancy देखने को मिलेगा तो यहाँ पे अगर आपने ITA किया है और diploma किया है तो आप apply कर सकते है यहाँ पे ITA और diploma दोनों eligible है civil के अंदर इनोंने मांगा है तो अगर आपने ITA diploma किया आप apply कर सकते है वही आपको last three month का salary यहाँ पे आपको दिखना पड़ेगा next vacancy जो आपको देखने को मिलेगी आपको देखने को मिलेगी draft person का civil के अंदर draft person का mechanical के अंदर draft person का electrical के अंदर instrumentation के अंदर geotechnical के अंदर अब apply कर सकते है तो अगर आपने यहाँ पे ITA किया है किसी भी trade के अंदर diploma किया है civil, mechanical, electrical, instrumentation के अंदर आप apply कर सकते हैं बिल्कुल eligible रहेंगें यहाँ पे इन्होंने चीज mention कर रहे हैं कि यहाँ पे इन्होंने एक number दे रहा है इस number पे आपको registration करवाना पड़ेगा अपने नाम को call करेगा timing यहाँ पे इन्होंने mention कर दिया है जो कि timing आप करेगा सुवह 10 वजे से लेकि इन्होंने कोई deadline fix किये यहाँ पे 10 November तक आपको registration करवा लेना है क्योंकि जो आपका date of interview रहेगा वो आपका 12 November को आपको देखने को मिलेगा इससे related अगर आपको कोई doubt है कोई भी query है कुछ भी पूछना है आप नीचे comment box पे comment करके पूछ सकते हैं या फिर आपने को personally message कर सकते है टेलिग्राम पे WhatsApp पे, LinkedIn पे, Instagram पे और Facebook पे सारे link में आपको already description में provide करवा दिया है आप जिस भी platform पे उसको join करिए और आप directly मुझसे connect होए तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही याई